Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करेंगे हमारे एक्सपीरियंस वीडियो 48 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, 48 हमारा ये वीडियो है जो आपका एक्सपीरियंस है, जो अनुभव आपके साथ शेयर करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का जो अनुभव है वो आपका है आसनसोल से। जी हाँ दोस्तों, आसनसोल के जो हमारे स्टूडेंट से हमारी बात हुई और उन्होंने जो अपना एक्सपीरियंस आज हमसे शेयर किया वही आज हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही दोस्तों आज हम आपको ये भी बताएंगे कि ट्रेड टेस्ट में पूछे जाने वाले सभी सवालों का जवाब। जी हाँ दोस्तों, आपसे कौन-कौन से सवाल पूछे जाते हैं उन सभी सवालों का जवाब हम आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। और जब भी कोई नया सरकारी फॉर्म आता है तो उसके एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन से लेके उसके फाइनल रिजल्ट तक, यानी कि पूरी की पूरी अपडेट जो है आपको स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे मिल जाती है। तो दोस्तों आज का जो एक्सपीरियंस है आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया कि आसनसोल से है। तो मैं सबसे पहले चीज़ बता देता हूँ आपको कि आप अपने सेंटर पे एक दिन पहले पहुँच जाइए। जी हाँ दोस्तों, ऐसा करना ज़रूरी है क्योंकि आपको एक दिन पहले वहाँ पे पहुँच के आपका जो सेंटर है उसे चेकआउट कर लीजिए कि कैसा है वहाँ पे, और उसके बाद नेक्स्ट डे पे आपको जो है आसानी रहती है, माइंड एकदम फ्रेश रहता है कि आप जो है अपने सेंटर पे ही हैं। और अगर आप रात भर सफ़र करके और सुबह सीधा आप ट्रेड के लिए चले जाते हैं तो वहाँ पे आपको काफ़ी दिक्कत होती है। ये दोस्तों माइंड गेम है, इसे आपको जिसे हम कहते हैं ना साइकोलॉजिकल जो है ये सिचुएशन होती है कि आपको जो है अपने आप को जो है कॉन्शियस रखना पड़ता है, काफ़ी जो है प्रिपेयर रखना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अभी ये टॉपिक को। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको डॉक्यूमेंटेशन में क्या-क्या लगेगा। जी हाँ दोस्तों, डॉक्यूमेंटेशन हमेशा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि जब पहला चीज़ आपका ये हो गया कि आपका डॉक्यूमेंट चेक किया जाता है। तो जो पहला चीज़ आपका है डॉक्यूमेंट में वो है आपका आपका पहला डॉक्यूमेंट है दोस्तों आधार कार्ड। जी हाँ दोस्तों, आपका आधार कार्ड आपके पास होना बहुत अनिवार्य है क्योंकि बायोमेट्रिक होता है, बायोमेट्रिक के समय आपको आधार कार्ड लगेगा दोस्तों, इसलिए अपने आधार कार्ड को अपने साथ रखिए। नंबर दो पे अगर हम बात करें तो नंबर दो पे आपके पास होना ज़रूरी है आपका एडमिट कार्ड। ऑब्वियसली दोस्तों ये नंबर वन पे प्रेफरेंस करता है, बट हम आपको नंबर दो पे इसे दे रहे हैं। तो आपको जो है एडमिट कार्ड अपने पास रखना अनिवार्य है, बिना एडमिट कार्ड के तो आपको अंदर एंट्री नहीं मिलेगी दोस्तों, इसलिए एडमिट कार्ड बहुत ज़रूरी है। नंबर तीन पे बात करें तो नंबर तीन पे आता है आपका S C, S T, O B C, जो भी आपका जाति प्रमाण पत्र रहेगा वो चीज़ आपको लगेगी। तो ये चीज़ें आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट अपने पास रखना होगा। नंबर चार पे आ जाएँ तो नंबर चार पे आता है आपका सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है आपका पासपोर्ट टाइप फ़ोटो। जी हाँ दोस्तों, फ़ोटो जो है काफ़ी लोग भूल जा रहे हैं, क्योंकि मैं अपने हर वीडियो में आपको बताया हूँ कि आप पासपोर्ट टाइप फ़ोटो आपको लेके जाना है, वहाँ पे आपको सडनली जो है तुरंत फ़ोटो नहीं मिलेगा, इसलिए अपना कलर साइज़ का जो फ़ोटो होगा लेकर जाइएगा। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कि सबसे पहले आपको जो पता होना चाहिए कि वहाँ पे जितने भी बच्चे हैं उन्हें एक लाइन से जो है बैठा दिया जाता है।
जी हाँ, जैसी अवेलेबिलिटी रहती है ग्राउंड में, कभी-कभी ग्राउंड के अंदर लेके जाते हैं, तो जैसा उनके पास समय रहे और जैसा उनके पास सूटेबल रहे। ये चीज़ें देखिए दोस्तों, रोज़ बदलाव हो रही है। आप डिक्टो मत समझ लीजिए कि जैसा सेम इनके साथ हुआ वही चीज़ आपके साथ हो। तो चेंजेस होता है, आपको पता है, परिवर्तन हमेशा होता रहता है कुछ ना कुछ। अब बात करते हैं यहाँ पे आपको बैच में डिवाइड करना पड़ता है इन्हें, क्योंकि आपको पता है साढ़े तीन सौ से चार सौ बच्चों का ट्रेड एक साथ नहीं लिया जा सकता, ये पॉसिबल भी नहीं है, इतनी अवेलेबिलिटी नहीं है उनके पास, इतना जो है सामान नहीं है, इतना बड़ा किचन नहीं है, इतना सब कुछ उपलब्ध होना काफ़ी दिक्कत होता है। इसलिए लोगों को बीस बीस बच्चों के स्टूडेंट में बांट दिया जाता है। अभी बीस बीस बच्चों को स्टूडेंट में जब इन्हें बांट दिया जाता है तो इन्हें एक नाम दे दिया जाता है, और ये नाम है दोस्तों आपका number one batch, number two batch, number three batch, number four batch. इस प्रकार जो है आपको बैच वाइज जो है डिवाइड करते जाते हैं। फिर आपको जो है बुलाया जाएगा बैच वाइज, जैसे कि नंबर वन को बुलाया गया। अब ये नंबर वन को बुलाने के बाद क्या किया जाएगा, इन्हें बुलाने के बाद इन्हें एक टेबल पे जाने की इस प्रकार एक टेबल होगा, यहाँ पे दो स्टूडेंट होंगे, फर्स्ट सेकंड। इसी प्रकार ये आपका रो जो है कंटिन्यूसली बढ़ता जाएगा। फर्स्ट सेकंड के बाद आएगा थर्ड, फोर्थ, फिर फाइव, फिर सिक्स। इस प्रकार जो है आपका लोगों को बांट दिया जाएगा, यानी कि बीस बच्चों के लिए दस टेबल जो है हो जाएगा। दस टेबल पे आप लोगों को बीस बच्चे एडजस्ट हो जाते हैं। अब बात करें कि इसमें आपको पहली चीज़ क्या दिया जाएगा, आपको दिया जाएगा, बुलाया जाएगा बर्तन के लिए। जी हाँ, एक कटोरी रखा रहेगा आपके पास, वो लेकर आपको आना होगा। एक कांस्टेबल होगा जो बैठा होगा, वो अपने पास जो है आटे की बोरी रखे रहेगा, वहाँ से आपको एक एक जो है कटोरी, यानी कि छोटा आप इसे मान सकते हैं पचहत्तर ग्राम से सौ ग्राम। जी हाँ दोस्तों, इतना आटा आपको जो है दिया जाता है। इसे सानना होता है, आपको एक लोई बनानी पड़ती है, यानी कि एक रोटी बनाने का ही आटा आपको मात्र दिया जाता है। समय की देखिए दोस्तों, समय कभी-कभी आपको जो है समय की बाध्यता नहीं है और कभी-कभी समय की बाध्यता है, यानी कि कभी-कभी ऐसा हो रहा है कि किसी सेंटर पे, जैसे आसनसोल के ही सेंटर पे समटाइम्स आपको एक मिनट बीस सेकंड के अंदर सानना होता है और कभी-कभी जो है आपको समय की कोई पाबंदी नहीं है। तो इसलिए ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि आपको एक मिनट बीस सेकंड मानकर ही चलना है दोस्तों, क्योंकि आप किसके साथ कौन सा जो है सीजन चले ये किसी को नहीं पता है। तो एक मिनट बीस सेकंड का समय आप मानकर चलिए, क्योंकि उतने समय में आपको आटा सान के रोटी बना के दिखानी है, रोटी पकानी नहीं पड़ेगी, सिर्फ और सिर्फ जो है आपको उसको गोल बना के जो दिखाना होगा। नंबर दो पे आ जाए, नंबर दो पे आना होता है आपको जो है सब्जी काटना होता है। जी हाँ दोस्तों, सब्जी काटने के लिए आपको दी होती है और उसमें भी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या निभाती है, उसमें दिखाना है आपको लौकी काट के। जी हाँ दोस्तों, लौकी कैसे काटी जाती है यही चीज़ आज भी बताई गई, तो आपको जो है काट के दिखानी है। अब आप अपने हिसाब से काटिए, लौकी कैसे काटना है वो आपको नहीं बताएंगे। और उससे पहले आपको जो मेन चीज़ बता दूं मैं कि लौकी को साफ़ कर लीजिए, यानी कि उसे धो लीजिए। उस प्रकार ये होता है कि आप जो है स्टेप फॉलो करते हैं, आपको यहाँ पे क्या है सिर्फ स्मार्ट वर्क करना है। काफ़ी बच्चे ऐसा हो रहे हैं जो सिर्फ जो उन्हें इंस्ट्रक्शन मिलता है वही चीज़ वो करना स्टार्ट कर देते हैं। अब वो ये नहीं सोचते कि लौकी काटने से पहले हम जब भी सब्जी काटते हैं उससे पहले उसे धोना पड़ता है।
आप लोग में से काफ़ी बच्चे ऐसा नहीं कर रहे हैं और उन्हें लगता है कि हमने सबसे अच्छा लौकी काटा, सब कुछ सही था, हमारे फिर फेल होने का वजह क्या है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको जो है एग्जामिनर जो है कैप्चर करता है आपको कि आपने ये स्टेप नहीं फॉलो किया। तो आप साफ़ सफाई पे बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। बिना साफ़ सफाई के आपको यहाँ पे पास होना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अभी जितने भी बच्चे अभी तक हमने बात किया है, जो बच्चे पास हुए हैं उन्होंने यही बताया सर जितना ज़्यादा आप रिप्रेजेंट करते हैं अच्छा साफ़ सफाई सुथरा, उतना ही ज़्यादा चांसेस आपके पास होने का होता है। तो ये स्टेप होने के बाद अब आपको जो है नेक्स्ट स्टेप में पूछा जाएगा सब्जियाँ बनाने के लिए। जी हाँ दोस्तों, सब्जी बनाने के लिए आपको एक बैगन, एक आलू, एक प्याज और कुछ सामान मसाले हो गए दिए रहेंगे। अब ये सब सारी चीज़ों को मिलाकर आपको जो है सब्जी बनानी है। सब्जी में अपने ऑयल की मात्रा, जी हाँ दोस्तों, जब आप सब्जी बना लेंगे तो आपको क्या होता है, एक प्लेट में लेके जाना होता है। जी हाँ, एक प्लेट में लेके जाना होता है अपने कांस्टेबल जो आपके पीछे खड़ा रहेगा, वो आपको बताएगा कि सर इनका हो गया है। तो वो आपको टेस्ट करने के लिए क्या करते हैं, एक कटोरी में आपको परोस के लेके जाना पड़ता है कांस्टेबल के पास, वो कांस्टेबल आपका चेक करेगा। लेकिन आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, जो पास होने वाले बच्चे करते हैं, जो तेल की मात्रा है, जी हाँ दोस्तों, तेल की मात्रा बहुत ही कम कीजिएगा, जितना हो सके उतना कम इस्तेमाल कीजिए, सिर्फ नाम मात्र का इस्तेमाल कीजिए। क्योंकि आप जब जिस प्लेट में आप लेके जाते हैं उस प्लेट में वो टेस्ट करने के बाद क्या करते हैं, वो ग्रेवी गिरा देते हैं, यानी कि जो उसका ग्रेवी होता है उसे गिरा दिया जाता है। और उसके बाद प्लेट में वो लोग चेक करते हैं कि तेल कितना लगा हुआ है। आपको पता है तेल हमेशा जो है प्लेट में लगा हुआ रहता है, अगर उसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो इससे आप पकड़े जाएंगे कि आपने तेल ज़्यादा इस्तेमाल किया है या कम इस्तेमाल किया है। तो इसलिए आप ये सावधानी बरतिएगा ज़रूर कि तेल की जो मात्रा है उसे कम डालिए, जितना हो सके उतना कम, उतना बेहतर होगा। तेल की बात के होने लगी आपका नंबर तीन पे आता है दाल बनाने के लिए। दाल बनाने के लिए आपको दोस्तों दाल बनाने के पहले दाल को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए। दाल को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, उसमें टमाटर डाल लीजिए, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी अगर मसाले का इस्तेमाल करते हैं तो हल्का तेल का इस्तेमाल भी बहुत कम कीजिएगा। उसके बाद जो है दोस्तों उसको एकदम अच्छी तरह से उसको पकाइए, पंद्रह से बीस मिनट का समय दिया जाता है आपको। दाल जितनी अच्छी टेस्टी बनाएंगे, क्योंकि वो क्या करता है कांस्टेबल आपका जो भी होगा एग्जामिनर, समटाइम्स कांस्टेबल चेक करते हैं, क्योंकि तीन लोग वहाँ पे होते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, तीन लोग होते हैं वहाँ पे, जिसमें से दो जन को पास करना बहुत ही अनिवार्य है आपका। अगर दो जन में नहीं पास हो पाए तो आप जन समझ जाइए कि आप फेल हो गए हैं, क्योंकि तीन में से ऑब्वियसली पता है कि मेजोरिटी दो जन की होती है, यानी एक जन ने कहा कि हाँ टेस्टी है तो बाकी के सेकंड को भी करना अनिवार्य होगा, तभी जाके आप पास होंगे। अगर बाकी के दोनों कहा नहीं ठीक ठाक है ओके है, देखेंगे आप, रुकिए वेट कीजिए, तो समझ लीजिए कि आपका जो है सिलेक्शन प्रक्रिया से आप बाहर हो चुके हैं। तो ये चीज़ें हैं। दाल को ज़्यादा टेस्टी कीजिए, पकाइए, ज़्यादा गलाइए मत। दाल ज़्यादातर लोगों की गल जा रही है, उसके हिसाब से पकाइए, ज़्यादा गल जाएगी तो पूरा सालन जैसा हो जाता है, पूरा चिपचिपा, तो ऐसा भी मत कीजिए खिचड़ी के जैसा फिर पूरा पका के मिक्स कर दे रहे हैं, ऐसा नहीं। दाल को अपने हिसाब से पकाइए।
जब आपकी दाल अच्छी तरह से नॉर्मल पकी जाएगी तो उसके बाद जो है आपका टेस्ट किया जाएगा और आप जब अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तब जाके आप दोस्तों पास हो जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। ये तीन राउंड में आपका जो है सिलेक्शन हो जाता है दोस्तों। मोस्टली आप जितना साफ़ सुथरा रखेंगे, जितना अच्छा प्रेजेंट करेंगे, उतना अच्छा आपका चांसेस है पास होने का। अब हम बात करेंगे कि ट्रेड टेस्ट में पूछे जाने वाले सभी सवालों का जवाब। जी हाँ दोस्तों, आपसे कांस्टेबल क्या पूछता है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ आज। पहली चीज़ आपको क्या पूछेंगे, आपको आपका नाम पूछा जाएगा, आपको अपने आप को बताना है कम से कम शब्दों में। जी हाँ दोस्तों, कम से कम शब्दों का अर्थ होते हैं आप क्या हैं, दो से तीन वाक्य में अपने पूरा डिस्क्राइब कर दीजिए कि आप क्या हैं। जैसे अपना नाम बताइए, आपसे तो पूछेंगे अपने बारे में बताइए, my self जिसे हम कहते हैं, तो my self में अपने कम से कम शब्दों में अपना इस्तेमाल कीजिए कि मेरा नाम ये है, मेरा क्वालिफिकेशन ये है, मैं यहाँ रहता हूँ और इसके लिए जो है मैंने तैयारी की है और ये मेरे जो है एक्स्ट्रा स्किल्स हैं वगैरह। आप एक चीज़ खास देखिए, आपने जो एक्स्ट्रा काम किया होगा, जैसे कि आईटीआई किया, डिप्लोमा किया, इंजीनियरिंग किया है, बीएससी किया है, बीकॉम किया है, जितना ज़्यादा आपने अपने आप को रिप्रेजेंट करेंगे जी कि हाँ जितना है आपके पास सही हो जानकारी तो ही बेहतर है दोस्तों, क्योंकि झूठ मत बोलिएगा। तो आप जितनी चीज़ें आपने किया है अपनी लाइफ में जो कुछ भी, उसे my self में ज़रूर बताइएगा। अपने एक्स्ट्रा स्किल्स के बारे में फालतू की इधर उधर की बातें मत बताइए कि मेरे पिताजी क्या करते हैं, मेरे घर में और क्या क्या लोग क्या क्या करते हैं वगैरह वगैरह। सिर्फ और सिर्फ आपसे रिगार्डिंग जितनी चीज़ें हैं सिर्फ आप उन्हीं चीज़ों पर फोकस कीजिए। तो ये सब चीज़ें आपको बतानी है। नंबर दो पे बात करें तो नंबर दो पे आपसे पूछा जाता है वहाँ के, यानी कि आसनसोल और हावड़ा में अगर आपका जो सेंटर गया है तो आपको जो है वहाँ की सब्जियों के बारे में, वहाँ के रेसिपीज़ के बारे में, वहाँ फेमस चीज़ क्या है, कौन सी डिश जो है वहाँ पे स्वीट में ली जाती है, यानी खाने के बाद कौन सा चीज़ जो है ज़्यादातर खाया जाता है और कौन सी सब्ज़ी का प्रचलन ज़्यादा है, ज़्यादातर उन लोग कौन सी फ़िश खाते हैं, ज़्यादातर उन लोग के फेमस चीज़ जो है उनका जो खाने में प्रतिदिन यूज़ होता है। जी हाँ, आपको पता है वेस्ट बंगाल में है तो वेस्ट बंगाल के सारे डिशेज़ के नाम आपको याद होने चाहिए। सभी डिशेज़ के नाम के साथ साथ उनकी रेसिपी भी हल्का फुल्का आपको पता होना चाहिए। हाँ हाँ मैं बना सकता हूँ या आप बना सकते हैं। इतना कॉन्फिडेंस उनको दिखाइए कि ताकि उनको लगे कि आपने जो है हर चीज़ में मास्टरी है। यानी कि यहाँ पे खाना बनाने का ट्रेड है, आपको पता है, तो आपसे सिर्फ खाना बनाने पे ही फोकस किया जाएगा। तो आप कितना अच्छा व्यंजन बना सकते हैं, खाना बना के परोस सकते हैं, कितना अच्छा पका सकते हैं, तो इसी पे ज़्यादा फोकस है एग्जामिनर का, क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ कांस्टेबल चाहिए और वो भी वाटर कैरियर के ट्रेड में, तो वो सिर्फ और सिर्फ खाने के रेसिपीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो आपसे ये सब सारी चीज़ें पूछी जाएगी। वहाँ के दाल चावल जो कुछ भी आपको पता है वो सब आप बताइए, थोड़ा पढ़ लीजिए, जीके पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आपको ये सब सारी चीज़ें जो आपसे पूछा जाता है। समटाइम्स मसालों के नाम भी पूछे जाते हैं, कितने प्रकार के मसाले यूज़ होते हैं, वेज वेजिटेरियन में कौन से मसाले यूज़ होते हैं, नॉन वेज में कौन से मसाले यूज़ होते हैं। क्योंकि आपका जो है जब आपका ट्रेड चालू रहता है उस समय आप जब सब्जी बनाते रहते हैं तो वहाँ पे दोनों किस्म के मसाले रखे होते हैं, उसमें वेज होता है, नॉन वेज होता है, चिकन मसाला, पनीर मसाला, इस प्रकार के सभी मसाले रखे थे। और आपसे पूछा जाएगा आपको कौन से मसाले डालते तो आप कहेंगे कि कोई भी मसाला इसमें डाल सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर देखिए वैरायटी होती है, उस चीज़ को आप देखिए ध्यान से। ये सब छोटी छोटी चीज़ें बारीकी से मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऐसा एग्जामिनर जो है पूछा जा रहा है और काफ़ी बच्चे जो फेल हो रहे हैं उनसे भी हमने बात की है, सिर्फ और सिर्फ पास हुए बच्चों का ही एक्सपीरियंस नहीं, हमने फेल हुए बच्चों का भी एक्सपीरियंस लिया ताकि उनसे भी आपको सीखने मिले कि क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है। हम गलतियों से सीखते हैं दोस्तों, इस लेकिन अपनी गलतियों से सीखना ज़रूरी नहीं होता, दूसरों की गलतियों से भी हमें सबक लेना चाहिए और सीखना चाहिए। तो यही सब चीज़ें दोस्तों आज हुई। और आज का ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें और स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर अगर आप पहली बार सब विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी एक नई अपडेट के साथ।